अश्राम नेकों आपको तुल्लाह व्राकत मैं मुकदर सुष्णान चोधरी एंड वेकम तो माई चैनल माई ओन वे बेस्ट टैन सीक्रस टिप्स और ट्रिक्स अबाउट विंडोस के साथ मैं आपकी पेशे गिद्मत और हम सबसे पहले शुरू करते हैं यह मैं कम्प्यूटर यह विंडोस जो इस्तमाल करी हूँ यह विंडोस 7 है लेकिन जो ट्रिक्स आज हम सेखें कि हो विंडोस 7, XP बेवी और 8, 10, 10 जों से भी आप विंडोस इस्तमाल करें आप उस पर यह ट्रिक्स अप्लाय कर सकते हैं और अगर कोई दिक्त हो, कोई हो तो आप अप विह यह सकते हैं अप्लाय को सब्सक्राइब कर लिया और श्रा मेरे चैनल कर नहीं और आप देखें तो चैनल कर सीटल करते हैं सबसे बहरे पस है लॉंच टास्पार्ट गर्राम फिटियो कTake को अगर Lyon अगर आपने अपना टास्कर बोज्राइए पसके कोई लिजूर को कीवोड से उपन करना है तो आप कैसे कर रेख सकते हो सबसे पहले आपकं बदाते हैं गाल.'" इसको हम Taskbar बोलते हैं और Taskbar पर मजूद प्रोग्राम हमारे पास यह हैं जो आप इस वरत यहां पर देख सकते हैं जिसे हम Quick Launch भी बोलते हैं और हमने अपर डिफेरेंट प्रोग्राम को यहां पर पिन भी किया हुता है तो अगर आपने माउस के इस्तेमाल ना करना हो और यहां से प्रोग्राम को उपन करना हो तो आप कैसे करेंगे Keyboard पर आपके पास एक Key मजूद होती है Last bottom line में आप देखेंगे Control की कि इस बिल्कुल साथ Right Side पे control की कि बिल्कुल साथ आपका बस Windows की होगी Windows की इसके साथ आपने digits यूज़ करने है like 1, 2, 3, 4 तो आपके different programs जो respectively जिस number पर मज़ूद हैं, जिस position पर मज़ूद हैं वो open होगे जैसे ये 1 है ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है आप मैंने यहाँ से word open करना है तो मैं Windows के साथ थर्ड नंबर पर है तो मैं इसको Windows की के साथ 3 प्रेस करोंगी और ये मेरे password open हो जाएगा इसके लाबा मैं मुझे VLC open करना है तो ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो हम Windows के साथ 9 की प्रेस करेंगे combination में तो मैं पास VLC भी open हो जाएगा तो ये था हमारा सबसे पहला trick launch taskbar program video keyboard keyboard की मतर से बने launch करना programs को taskbar पर मझूद है ये रहा मारा word में तो चले बोफ करते हैं उफने next trick की तरफ ये word loading में थोड़र टाइम दे रहा है चले ओपन होगा तो आप देख लीजीगा और quickly launch a new instance of आप एक program आपने आपने करना है जो instantly आप चाहते हैं उसका इंटरफेस आपके सामने आजे तो आप जैसे मैं यहां पर Chrome उपन कर लिती हूं अपने पास Chrome उपन कर लिती हूं ले जी मैंने Chrome उपन कर लिया यहां से ईटेब उपन करी हूं अब मुझे क्रॉम की एक कर नियों फाइल चाहिए मतलब नियों इंटरफेस चाहिए तो मैं क्या करूंगी मैं शिफ्ट के साथ ये क्रॉम के मतलब आइकन के क्लिक करूंगी और ये में पास इंस्टेंट पेज ये ओपन हो जाएगा इसी तहां जा मैंने वर्ड ओपन जैसे किया हुआ है मैं कंट्रोल शिफ सोरी शिफ को होल करते वे वर्ड के पर क्लिक करूंगी तो एक और वर्ड की फाइल में आपस ओपन हो जाएगी और आप देखें एक के साथ दूसरा डॉक्यमेंट ओपन हो गया और फुरी तोर पर हो गया पहले इतना टाइम लगा तो इतना ताइम अब फोरिटर कर ओपन हो जाएगा यहां फिर आप शिफ्ट विंडो की और नीचे से आपका जोंसे नंबर पर भी आपका प्लोग्राम होदा जैसे मेरा फॉर्थ नंबर पर है स्नाप स्नाप पिंटूल स्निपिंग तो मैं शिफ्ट विंडोज एंड फॉर को बॉल्ट करूंगी तो मेरे पास निपिंग टूल ऑपन हो जाएगा यह आप देख सकते हैं स्निपिंग टूल मैंने विदाउट उजिंग माउस इसको उपन किया है और इसके शोट किटी में आपको बता दी है शिफ्ट विंडोज की एंड जिस नंबर पर आपका हो प्लोग्राम पास्पार पर मजबूद है तो चलें बढ़ते हैं आपने तीसरे ट्रिक की तरफ जो के बहुत ज़्यादा कॉन्फिदेंशल है और यूस्फुल भी है और आपको इस ट्रिक के बारे में नहीं पता होगा अब में आप देखें हम राइट क्लिक करते हैं हमारे पास मैंने में यह सब ऑप्शन्स आते है लिकिन यह ओप्शिन्स वो हैं जो सिरफ मैं इ动 कॉमें लीउस होते हैं लेकिन कुछु उप्शंद यहां पर हमें डिटेल में भी शोब हो सकते हैं कैसे हो नहीए और रेकि जैसे के मैं यहां पर एक यह मैंने कॉरल जरा का शॉक्टट रखा गया और मैं इस फाइल का करूंगी, Simple right click करना, Simple right click करके में पास यह option आएंगे, आप देख सकते हैं, यहाँ path का, यहाँ right click करेंगे, आप देखें यहाँ पर आप पास path को copy करने का कोई option यहाँ दिकाई नहीं दे रहा, तो अगर मैं shift के साथ इसको right click करूगी तो यहां बरा देखेंगे copy as path कि आप इस file को एक path की तोर पर copy करना जाते हैं तो आप इसको shift के साथ right click किया copy as path पर click किया अप इसका फाइदा क्या होगा आप इस part को paste कहां करोगे कि आप इसको यहां पर file को search करने के sense में यहां बरा paste कर सकते हैं और आपके पास फाइल आगया आप इस पर click करोगे आपके आपके पास correldra open जाएगा अमीद है यह तीसर ट्रिक पर आपको समझ आया होगा और जो लोग थोरली और बड़ा मतलब पवंदी के साथ काम करते हैं यह सब कंप्यूटर पर तो उनके लिए तो बहुत यूजफुल है यह अब हैसे हम यहां से close करते हैं हम इस पर खाम नहीं करना और चलते हैं आपने चोथे यानि कि फूर्थ ट्रिक की तरफ और वो है more secrets right click options मतलब right click करने पर आपको मजीद secret options कौन से मिलेंगे वो हम देखते हैं आप simply right click करते तो आपके पास यह option आता है अगर आप आप इसी को shift के साथ right click करो तो आपके पास options like मैं आपको बताती हूँ आपने यह file है मैंने इस folder का shortcut by desktop पर बेजना है मैं क्या करूँगी shift के साथ right click करूँगी यहां पर मेरे पास send to का option आएगा और उसमें यह सारे options आजाएंगे जबके अगर मैं shift के बगएर इसको करूँ send to तो यह रिखे कुछ एक दो तीन चाप अचे सिरुप 6 option आ रहे हैं लेकिन अगर मैं shift के साथ इसको करूँ तो send to और यहां पर यह options डिफनेट आ रहे हैं कि मतलब आपने इसको डावलोर्ड और यह फर्दर commonly जो used हमारे locations होती है वो यहां पर शोग हो रही है लेकिन अब सवाल ही होता है कि क्या हम यहां पर यह send to को लिए यह menu में क्या अपनी जो हम location यूज करते हैं यह जो folder यूज करते हैं वो add कर सकते हैं अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं और वो भी मैं अपनी इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप उतसे अपने यहां पर send to options कैसे बढ़ा सकते हैं तो यह अभी जो था right click के हवाले से यह था right click के further hidden आपको options रहे हैं तो आप हम बढ़ते हैं अपने पांच में टिप की तरह tweaking the send to menu के send to menu में अपने खुद के folders वेरा कैसे add कर सकते हैं तो चैले मैं आओ को बताती हूं सबसे पहले हम क्या करते हैं dex2 पर एक shortcut रख लेते हैं जैसे कि चैले में अपने नाम का एक folder का shortcut dex2 पर बेज देती हैं सबसे पहले मैंने क्या किया किया को एक shortcut जो आप चाहते हो जिस नाम से जो folder आप चाहते हो कि उस menu में शोगो send to में आपने उसका shortcut dex2 पर ले ले लेना है यह रहा वो shortcut जो मैं चाहती हूं कि मैंने मैं मैं अब क्या करूंगी कि मैं विंडोग स्पॉरर आपन कर लखी हूं और इसमें मैं करूंगी अब मैंने यहां पर इसके address में लिखना है shell semicolon sorry colon और आगे लिखना है send to without space send to आप देख सकते हैं इसको shell s h e ll colon s e n d t o send to यह लिखने के बाद आपने एंटर कर देना है और एंटर करने के बाद आपके पास यह option 4 5 option जो हमें वहां पर शोग हो रहे थे वह आपको यहां शोग हो जाएंगे अब आपने कह करना है सिंप्री अपनी इस फोल्डर को उठाना है और यहां पर मूफ कर देना है आप इसका नहीं चेंज करना चाहूँ आप नहीं चेंज कर सकते हैं वैसे शोटकल को अटा देती हूं सिर्व मों कदस्रान देती हूं और हम इस फाइल को हमारे पास हमारा अपना एड किया हुआ फोल्डर उसकी लिकेशन आ जाएगी अब मैं यहां पर इस फाइल को सेंट कर देती हूं अब जाकर हम देखते हैं कि हम कदस्रान यह शोटकल आ गया है यहां पर फाइल जगरा सब कुछ यहां पर आ चुकी है तो यह तो मेरा फेवरेट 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 ट्रिक था जो के मैंने जैसे ही सीखा और मैंने चाहा कि मैं आप सब के साथ शेयर करूं क्योंकि इस सब चीजों की मुझे बहुत हो रहती आप लोगों को थी या नह पूर बनाएं इससे आपकी efficiency improve होगी आपका काम असान होगा तो अब हम बढ़ते हैं अपने च्छेटी ट्रिक की तरफ और च्छटा ट्रिक हमारा है एरो स्नैप डेस्क्टोप विंडोस एरो स्नैप डेस्क्टोप विंडोस मेंस आपके पास के ग्रोग्राम ओपन है लाइक इस तो आपके सामने आ रहा होता है वो ही आपकी एक विंडो ही कहलाती है तो अब देखिए मैंने इसको रिसाइज करना है तो मैं यहां से maximize और restore कर सकती हूं या इसका size इस तरह कर सकती हूं बट अगर मैंने keyboard को यूज करना है तो मैं क्या करूंगी कि मैं Windows या मैंने इसको इस तरफ लेकर जाना है इस तरफ रखना है यह इस तरफ रखना है जैसी ही तो मैं विंडोस की को वोल्ड करूंगी और कर्सर मॉवमेंट की इसका therapies करोंगी यह कशल मॉवमेंट की मैंने आप फली यूज किया है, मतलब, और जह हैं, जब मैं डाउन करूँगी, तो ये दाउन करूँगी विन्डोस के साथ, डाउन की, तो ये इस तरह से होजएगा, राइट करूँगी, तो इस तरह से होजएगा, देख सकते हैं, माउस का इस्तमाल, और ये मैंने WINDOWS के साथ जब आजएगा लाइक देश ओके तो फुल्ड इस इस जूफुल फॉर यूपिपल अब रटते हैं हम अपने साथ में ट्रिक की तरफ हो है अड्निव फोल्डर्स तो फाइल एक्स्प्लोरर जी अब यह आपके पास एक एक्स्प्लोरर ओपन है विंडोस एक्स्प्लोरर आप यहां देख रहे हो यह फेवरेट्स में आपके पास यह तीन ऑप्शन बाइडिफॉल आ रहे हैं इसमें हम कोई तबदीली नहीं करते ही हमारे पास बाइडिफॉल भी आ रहे होते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप यहां पर अपनी पर सकूँ तो यहां पर है एक रम लोकेशन टू फेवरेट्स करना क्या होगा हमें सबसे पहले हम माई को मिनट्रोस में जाते हैं और अपना वहीं फोलडर मुकदुस वला देखते हैं यह फोलडर मैंने ऑपन कर लिए आप में पास यहां पर आप लोकेशन देख रहे हैं म यह आप यहां पर फेड्रेट में एड करना चाहता है तो आप इस पर क्लिक कर दो यह देखें मुकदस यहां पर अब इसका बंग करती हूँ दोबारा से में इंडर्स पर और उपन करती हूं यहां वह रहा है अब इन फॉरन इस पर सेस्क नहीं है तो मुझे आगे फॉर्दर में यहां पर लिख करोंगी और मेरा मुकदस फाला फॉल्डर यहां पर मेरे सामने आजाएगा तो यह भी एक बहुत मेरा फेवरेट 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 ट्रिक था जो मैंने आप लोंके साशेर किया और एक और दिल्चास ट्रिक आप मैं आपके साशेर करने जा रही हू वो है DIY Keyboard Shortcuts यानि के Do It Yourself Keyboard Shortcuts आप कोई प्रोग्राम आपके पास यहाँ पर मजूद है कोई भी प्रोग्राम जाब हो जादा ओपन करते हो आपको उसको डूननी की जुरूरत नहीं है आप उसको एक shortcut key apply कर दो define कर दो तो आपको प्रोग्राम उस shortcut key से open हो जाएगा तो चले देखते हैं कि किस तरह से काम करेगा मुझे snipping tool की बहुत ज़रूरत परती है और मुझे word tool जो है word program इस program की भी बहुत ज़रूरत परती है तो चले हम snipping tool के अवाले से आपको मैं सबसे बहुत आती हूँ कि इस tool का use जो लोग ज़ादा करते हैं तो वो उसका shortcut key कैसे define कर सकते हैं इसकी main location में हम जाते हैं आर्प्रोग्राम्स असेसरीज और यहां बर मारे पर स्नेपिंग डूल मजूद है आप इस पर हमें right click करना है और properties में जाना है properties में चले गई properties में जाने के बाद आपके पास j shortcut option in आ जा रहा है आ आपके इसे different आ रहे ह माला ना tab आपूर क्लिक कर जोगे shortcut पहले पर क्लिक करना है आपने इस Cu roughly आरहा है None आप इसको None करो आप यहां कर की बता सकते हो और की बताने के लिए आपने Ctrl-Alt यूज करना है और उसके साथ आप कुछ भी उस कर सकते हो जैसे Snipping मतलब Caesar है तो Caesar X की सूरत में होती है तो मैं इसका X रखना चाहूँगी तो X मैंने इसको shortcut की define कर दी Ctrl-Alt-X ठीक है अब मैं इसको कर देती हो OK अब हो मैं से कह रहा है You will need to provide administrator permission to change this setting मैं इसे continue कर देती हो as an admin तो अब हम इसको refresh कर लेते हैं और हम आप इसको shortcut की apply करेंगे क्या थी Ctrl-Alt-X हमारा Snipping Tool आपके सामने आजेगर देखें Without using mouse मैंने इस tool को open किया है तो इसी तरह से जो program आपके जाथ इस्तमाल में हैं आप उनको shortcut की define कर सकते हो और इसको इसको इस्तमाल में ला सकते हो और ये भी एक best trick है अच्छा अब हम मूव करते हैं अपने second last trick की तरह but not least वह है हमारा browse all of the web or all of your PC form your task so okay इसके लिए हमें करना क्या होगा सबसे पहले तो हम यह वह फीचर यहां पर अपने taskbar पर open करेंगी इसको enable करेंगी और किस तरह से करेंगे अगर आप windows 7 में तरह यूज कर रहे हैं तो आपने right click करना है और properties में जाना है properties में जाने के बाद आपके पास यहां पर टूल बार्स का option आ रहा होगा टैब आ रहा होगा आपने यहां से address को चेक करना है और okay कर देना है यह address वार आपके पास यहां पर आ जाएगी अब अगर मैं यहां पर लिखो www.google.com तो यह में पास एक web page को open करेगा और Google को open कर देगा अगर मैं यहां पर लिखो www.youtube.com www.youtube.com slash लगाए और my own way एंटर करें तो यहां पर हमारे चैनल को open कर देगा तो इस तरह से आप ब्राउजिंग कर सकते हैं यूजर्स तो यूजर्स का फोल्डर open हो जाएगा तो इस तरह से आप assess कर सकते हैं तो यह है मैं तो यूजर्स नहीं करती लेकिन जो लोग बहुत जादा हमारे पास वो क्या है task switcher switch between windows अब यह है के आपने दो windows open की नहीं है आपने पास like this and this और और भी कोई window open की है like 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 this इसमें फोटर टाइम लगेगा अचा अब मैं चाहती हूँ के मैं अपना जो टेक्सटोर पर ये वला folder मैंने open किया उसको आगे लेकर आना है लेकिन माउस को इस्तेमाल किये बगैर तो मैं क्या करूँगी में पस दो तरीका कार है एक तो है मैं Windows और टैब फो फोल्ड करूँगी एक साथ यह combination यूज़ करूँगी Windows और टैब Windows और टैब से मेरे पास PowerPoint आगया और यह डेस्ट और फोल्डर मैंने उपन कर लिया अब मैंने दूसरे क्ली किसे स्विच करना है तो वो अल्टन टैब है इस तरह से आप देख लो आपके पास यहां पर यह चीज दिखाई देदिया आप में जो चीज ओपन करनी है जो पूल्डर या मने डेक्स्टोप भी ओपन करनी है तो आप उस पर दिख कर दो बाकि सारे हो जिनके जो फाइल फोल्डर ओपन है यानि के मिनिमाइज हो जिनके और आपके पस डेक्स्टोप सिरफ अपियर वो का तो यह थे हमारे आज के बेस्ट टिप्स एंड ट्रिक्स अबाउट और रेलेटिक टुदा विंडोस 7,8 एंड ओनवर्ड सो मस्ट्राइब इस ट्रिक हैं नेक्स टुटोरियल में तब तक के लिए अल्हाफिज असलाम लेकों रहमतुलाहिव बरकात